हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टी यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 अपनी एस वीडियो दे विच्छ आपा जिस टैंस दी गल करन जा रहे हां ओ है प्रेजेंट कॉंटिन्यूज टैंस सब तो पहला अपा एस टैंस दी पहचान जी डी ओ करांगे प्रेजेंट कॉंटिन्यूज टैंस आपा ओदो यूज कर दियां जदो प्रेजेंट दे विच्छ चल रहे समय दे विच्छ कोई केरे है कोई एक्षन है येड़ा ओ अपना चल रहे है खातम नहीं होया मतलब के कॉंटिन्यूज लगातार चली जा रहे है ता उथे अपा प्रेजेंट कॉंटिन्यूज टैंस है येड़ा ओस दा यूज कर दियां सब तो पहला पैस दी पहचान इस दी पहचान की है पहचान प्रेजेंट कॉंटिन्यूज टैंस दी जदो अपा कोई बाक बोल रहे हैं जो केरिया जिस केरिया दे अपा करन दी गल कर रहे हैं उस केरिया दे नाल जेकर आउंदाए रहा है रही है रहे हन जा फिर रही हन ता उत्थे अपा प्रेजेंट कॉंटिन्यूज टेंड सा यूज कर दियां रहा है रही है किस तरह फार इकर schne देखो और मैं बोल रहा है हना मैं कांटिन्यूज जेड़ि मेरी केरिया ही चल रही है खतम नहीं होई और ए जेड़ि केरिया पास्ट दी नहीं है फ्रेजेंट दी ही है एस टैम जिस वक्त मैं गल कर रहे हैं ए मेरी केरियाजेडियो हो चल रही है मैं कहां मैं बोल रहा हां मैं लिख रहा हां मैं पढ़ रहा हां मैं स्कूल जा रहा हां मतलब सारी ही वाकां दे अंतते रहा है रही है रहे हन जो दो इस तरह आउंद है ता उत्थे अपमा प्रेयेंट कॉंटिन्यूस टेंट्स दा यूजा येड़ा ओ अपमा कर दिया सब तो पहला देखो इस दा अफर्मेटिव जेकर रहा है रही है रहे हैं इस तरह अपना कोई वाक होवे ता अपमा उसनूँ प्रेयेंट कॉंटिन्यूस टेंट्स दे मताब कर बना मांगे ता सब तो पहला अफर्मेटिव जेकर आपना वाक णेटिव भी नहीं है और किसे तो आपमा प्रशन है येड़ा ओ भी नहीं पूछ रहे तापा ओसनो अफरमेटिव सेंटैंस आज़डा ओसने structure मताब के बना मांगे सब्तो पहला पा यूज करांगे subject subject वर्ब की हुं दिया है, चंगीत ना आपा पहला कर चुके है सब्तो पहला पा subject दा यूज करांगे ओसनो बाद प्लस is mr आर इनना दे विच्चु आपके से इकदा यूज करांगे अकॉर्डिंग टू सुजेक्ट ओ किस तरह करांगे मैं तो आनू दसना इज एम आर उस्तों बाद प्लस वर्ब दी फस्ट फॉर्म देना आई एन जी दा यूज किस तरह जिस तरह की आपनी वर्ब दी फस्ट फॉर्म है गो ता यह बन जेगा गो इंग प्ले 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 इंग कम कमिंग इस तरह वर्ब दी फस्ट फॉर्म देना आप आई एन जी यूज करांगे उस्तों बाद प्लस अब्जेक्ट दा यूजा येड़ा ओ आपकरांगे एथे दा कसंटेंस है हुर रही गाल इज एम आर दे बिच्चो आपका अकॉर्डिंग टू सुजेक्ट किस तरह यूज करांगे सब तो पहला आई दे नाल सिर्फ आपका एम दा प्लूरल मतलब के बहुव आचन है जा पा एभी कह सकना है जेकर अपना सुजेक्ट प्लूरल है बहुव आचन है क्योंकि सारे ही बहु आचन है वी यू दे प्लूरल ता इन्ना दे नाल अपका आर दा यूज करांगे आर बट जेकर सिंगुलर है ही शी इट जा फिर किसे नाम है था उसे जी लूर नाम है ता ईस दे नाल अपा इस दा यूज करांगे बट जीडी आई आई है आई दे नाल सिर्फ का अपब सा एम दा वे बागी तुसे नोट करने हैं वी, यू, दे, प्लियूरल, इना, दे ना र दा यूज करने हैं यज़े, इट जा फिर किसे दा सिंगुलर नेम इक नाम किसे दा जिस तरह की राहूल, री्टा एक जने दा नाम ता उसदे नाल अपा इस दा यूज़ा जड़ा ओपने करना है होण आपा देखो लिए के Example आपा इस दी कर लten है फिल्हाल आपा इक एक Example ही कर रहे हां बट आपा जो तो सारे ही TenS कर ले आपा सारे यह तेन्स ने अपने बारां दे बारा तेन्स उनना नूं मिक्स करके सारे नूं अपना कंप्यार करके इग्जांपल्स ने यडियां उपना करांगे डिटेल दे विच्च अफिल हाल देखो अफरमेटिव दा अपना सिंटेंस है असी किताब पढ़ रहे हां मतलब के जिस वक्त गल हो रही है अपनी वर्ब की है किरिया हो रही है पढ़ना मतलब के रीड अपनी पहचान होगी प्रेजेंट कॉंटीनिउज अपनी पहचान होगी सब पहला सुजेक्ट अपने कोल असी मतलब के वी ता सब पहला अपने कोल आ गया वी उन इज एम आर दे विच्चो देखो वी दे नालपा की यूज करांगे ए रहा वी एस दे नालपा यूज करांगे आर ता यह बाण जेगा वी आर उस्तो बार वर्बधी फरस्ट फर्म देना आई एज यूज करांगे रीडिंग वी आर रीडिंग हुन की पढन रहे हैं? उस्तो बार अपना आपजेक्ट अपग किताप पढने हैं वी आर रीडिंग ओ बुउक ए देखो ए अपना sentence इस तरा मन गया तुसी होर भी sentence बना सकते हो, तुसी अपने कोड़ो note book दे उपर होर sentence बना के देखो, जड़िया वर्ब्स ने उन्हा दे विच्छ अलग लग वर्ब्स ने जड़िया ओ यूज करके तुसी अलग लग तरह दे होर sentence भी बनाओ, अगे देखो negative, negative दे विच की होएगा, जिस तर प्लस इज एम आर, इस एम आर तो बाद प्लस अपा यूज करांगे, not दा, उस तो बाद सेम वर्ब्स फर्स्ट फॉर्म देना, ing प्लस अब्जेक्ट, यह अपना structure बन जीगा, हूँ देखो अपने कोड़ sentence है negative, मैं किताब नहीं पढ़ रहा, हाँ, इथे भी गल्ल हो रहा पढ़न दी, यह अपनी किरिया वर्ब, पढ़न दी का लखुरी है, पढ़ कौन रहा है, मतलों कि मैं दी का लखुरी है, subject मैं, I, ता यह subject हो गया, और की पढ़ रहा है, किताब यह अपना object, सब तो पहला subject यूज करांगे, I, I देना अपने को लगेगा, am, I am, वर्ब्स फ reading, और अपना object है, ओ है गया, किताब, a book, ता यह अपना बन जिएगा, I am not reading a book, अगला अपना है गया, interrogative, interrogative, जदो अपक किसे तो कोई प्रशन पुछ दिया, जिस तरह की देखो, यह है गया, 80 किताब पढ़ रहे हैं, ता नेग्टिव हो गया, 80 किताब नहीं पढ़ रहे हाँ, ता अपना interrogative होएगा, कि यह से ही किताब पढ़ रहे हैं, जा फिर किसे तो पुछिए, कि तुसी ही किताब पढ़ रहे हो, ता उस वक्त अपना structure है, ओ रहेगा, सब्तों पहले आपा यूज करांगे, is, am, या फिर are, क्योंकि अपना helping verb बैज़ आपा अग्गे देखो अपने को लेकी example है, कि तुसीं गीत गा रहे हो, हुना पाँ, पुछ रहे हैं किसे तो, कि तुसीं गीत गा रहे हो, सबतों पहला ता देखो इत्थे गाल हो रही है, गौन दी, मतलब के, sing, यह अपनी verb होगी, ता गा कौन रहे है, किस दी गाल कर रहे है, कौन गाउ होगा, तुसीं, ए होगया, अपना subject, तुसीं की होगा, यू, की गा रहे है, गीत, सॉंग, ता ए होगया, object, ए होगी वर्ब, गाउना, ता सबतों पहला पादेखो यूज करांगे, इस MR, बट आपा according to subject ही यूज करांगे, अपना subject देखो की है, तुसीं, मतलब के यू, त सबतों पहला इत्या अपना यूज होएगा, आर, उस तुवा subject, आर यू, सुजेक्ट वार्ब वर्ब दी फरस्ट फार्म दिना, आई एंजी, ता अपनी वर्ब की यह गौना, मतो के सिंग, सिंगिंग, आर यू, सिंगिंग, आर यू, सिंगिंग, की गा रहे है, object की है, मत प्रकलब के, गीत, song, a song, are you, सिंगिंग, आ, सौंग, और, अपना, इंटेरोगेटिव, अग्ये देखो, इंटेरोगेटिव प्लस नेग्टिव, जेकर, इंटेरोगेटिव भी होवे, और, इंटेरोगेटिव दे, नाल नाल, नेग्टिव भी होवे, किस तरह होगा, जिस और इस एक्जांपल नाल नेलना, कि तुसीं गीत गा रहे हो, ता इस दा इंटेरेोगेटिव प्लस नेग्टिव होझेगा, कि तुसीं गीत नहीं गा रहे हो, ता ओस वक्त अपना इला इला स्टुक्च्च侌 है, सेम इला की बड़ा ही होंदा है, सिर्फ अपने न अड़ दा यूज करना हुन दा आफ्टर सब्जेक्ट तब बाकी इड़ा स्ट्रक्चर है सेम रहेगा सब तो पहला एज एम आर प्लस सब्जेक्ट सब्जेक्ट तो बाद एधिया अपा नौट दा यूज करांगे उस तो बाद प्लस वर्बदी फस्ट फॉर्म दे नाल आई एंजी दा यूज करना है एंड प्लस अब्जेक्ट क्वेशन मार्क हुन देखो अपने कोल एग्जांपल है की ओ टैन्स नहीं खेड रही है हुन देखो अपा किसे तो प्रशन पुछ रहां बट प्रशन पुछन दे नाल नाल आपने कोल देखो नहीं दा यूज भी हो रहा है की ओ टैन्स नहीं खे हुआ ए अपना होगाई सब्जेक्ट होगे ही दा मतलबी हो दे ही है वँ सिर्फ एक लड़के ले ही यूज़ कर दे है सकते है और आप他 एक तो जड़ड़की होनुं बेशक लड़की दोन्रों ही मिक्स होनुं अपना दे लही यूज़ कर दिया अधिय देखो कि यह है की ओट टैनिस नहीं खेड रही है मतलब कि एक लड़की निगाल हो रही है अधा मतलब इड़ा अपना सुजएक्ट है ओ है गाओ शी ता की खेड रही है टैनिस ए हो गया अपना अबजेक्ट सब तो पहला पा is mr दा यूज करांगे अपना subject है ओ मतलगे एक लड़की she ता she दे नाल पा यूज करांगे is दा ता सब तो पहला स्टार्टिंग दे भी चाहेगा is उस्तो बाद अपना हैगा subject Is she not हुन बारब दी फस्ट फॉर्म देना आई एंजी अपनी गल्लहूर या थे खेड़न दी प्ले मतलगे प्लेइंग इज शी नौट प्लेइंग उस्तो बाद अपना object किया tennis is she not playing tennis ता यह अपना question मार्ट ता यह अपना देखो complete बन गया इज शी नौट प्लेइंग टैनिस अगे देखो डाबल जूच फैमली डाबल जूच फैमली जिस तरह कि अपना पिछले sentences दे विच्छ या पिछले sentences दे विच्छ आपकर दे आया कि डाबल जूच फैमली दा यूज है जेड़े अपने ए वाले ने थर्ड दे फोर्थ इंटेरोगेटिव एंड इंटेरोगेटिव प्लस नेगटिव इनना दे अगे डाबल जूच फैमली दा यूज है और आपनू किस तरह पता चाल दा कि डाबल जूच फैमली किसे sentence दे विच्छ आएगी सिंपल है आपा तो कोई questioning कर रहे है जो आपा किसे तो questioning कर रहे हैं जेकर उस प्रशन दा उत्तर yes और no दे विच्छ आ सकता है मतलब के yes या फिर no दे विच्छ दितता जा सकता है ता समझो कोई भी डबल जच फैमली दा उत्ते member नहीं है जिस तरह कि इनना दा पांसर दितता कि तुसीं गीत गा रहे हों, तो ओ कह सकता है yes या फिर no, एसलिए कोई भी डवल जच फैमिली दा देखो member नहीं आया, एसे तरह इस दे विच की ओ टैंस नहीं खेड रही है, ता एस दे विच भी yes और no दा answer अपा दे सकते, ता कोई भी डवल जच फैमिली दा member नहीं आया, ब बट एस दा इड़ा answer है, yes और no दे विच नहीं दिता जा सकता, क्यों, क्योंकि आप पानू दसना पहने है, कि जोद आपक इस तो पुछांगे तुसीं कित्थे जा रहे हों, ता आप पानू ओ गुन दसेगा, कि मैं कित्थे जा रहे हैं, है ना, किसे शैर दा ना दसेगा, किसे पिंडदा ना दसेगा, कि फलाणी जिगा ते जा रहे हैं, ऐसलिए कोई ना, कोई डबल जच फेंमली दा मेंबर इते जरूर है, ता सबस पहलना इस ता इड़ा स्ट्रक्च्र है, ओकी होए गा, सब तो पहलना डबल जच मेंच फेंअग ता ऊपनू लगद है, उस उस्तों बाद प्लस वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म देना आई एंजी एंड ओब्जेक्ट ता इस तरह आपना इस ट्रक्चर मनेंगा हुन देखो आपा इस नुब नौनिया तूसी कित्थे जा रहे हूं एस दा अंसरा पा येस और नो दे विच नहीं दे सकते एस लिया पाहु हूं मैंन कोंशन है तुसी कित्थे कित्थे जा रहे हूं मतलगे डवल जच फैम्मली दा मैं मरे ओं है वह वियर हूं देखो वियर आगया अग्गे अबने interrogative या फिर interrogative प्लस negative इन दे मताब को बनाओने हुन देखो के interrogative प्लस negative है या कल्ला interrogative है देखो तुसी कित्थे जा रहे हों मतलब नहीं दा यूज इस दे विच नहीं होया तक कल्ला interrogative है जेकर इस तरह होंदा तूसी कित्धे नहीं जा रहे हों ता अप ऐस देमताब के बनाओ दे अग्गे बटे कर दा इंट्रोगेटिव है ता अप ऐस देमताब के ता हुण अप इज, म, आर्दा यूज करांगे तो उस्तो पहला देखांगे वर्ब की है देखो तूसी किते जा रहे हूँ जान दी गल हो रही है जाना मतलब के गो जाना तो कौन जा रहे है तूसी ए हो गया सब्जेक्ट होण अग्गे किते जा रहे हो अब्जेक्ट आपने को नहीं हेगा ता कोई प्रॉबलम नहीं है ना ता आपको बनाओ दे चलना गए अपन वर्ब पता है सुजेक्ट पता है हूं देखो वेर वेर आ गया वेर तो बार आपका यूज करांगे इस एम आर ओस तो पहला अपना देखो सुजेक्ट किया तुसी मतलब के यू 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 दे ना गड़ेगा आर ता यहा वेर वेर आर यू दे अन्-डा फिर शीजेक्ट वेर आर यू ओस तों बादा वर्ब zebra अपनी घो ऍथम को इन गूइंघ बू एर आर यू गोइंग दा इत्टि अपना इंटेर्वेटियू क्योंड़ा भापना इंटैरोचिर मार्णाल भीचि多 अस यह एक्जापल्स कर रहे हैं। सिर्फ ऑपक Над पाने किस तरह हैं, आपना करना है। बट करें खत है। वह अग्जापल्स करना हैं। ओधो मैं तो अनु यड़े लंबे लंबे संटैंस ने ओ किस तरह बंदे ने ओ भी मैं तो अनु बना के दिखा मांगा तो फिलहाल सिर्फ इस वीडियो दे विच एन नहीं अपना प्रेजेंट कॉंटिन्यू स्टैंस एड़ा एक कंपलीट है एस दे स्ट्रक्चर ने अफरमेटिव नेगटिव इंटेरोगेटिव इंटेरोगेटिव प्लस नेक्टिव एंड डावल जोच फैमिली देना यह तुसी ने चंगी तरह याद रखने ने और आपनी नोटबुक दे उपर तुसी ने एट लिस्ट जड़े दास संटैंस ने ओ और उनना नोँ मैच करने ता जोदो गे अपा करांगे अगे अपा होर एक्जांपलां करांगे एंड दे उपर ता उथे तुसी ने कमेंट दे विचे लिखके जे कर तो आड़े तो कोई नहीं बन रहा संटैंस ता उसी कमेंट करके लिख सकते हो मैं तो अनूस ता जवाब बजड़ा हो दे दे बांगा तो फिलहाल इस वीडियो दे विचे सिर्फ एन नहीं आई होब के तो अनूस ए टैंस आड़ा चंगी तरह समझ आ चुक्या होगा जे कर टैंस चंगी तरह समझ आया है वीडियो वदिया लगी है ता लाइक शेयर ते कमेंट जरूर करो और जे क अगली वीडियो लेके ओदों तक देव इजाजत थैंक यू सो मच